जेठ को छू लिया, इतना बड़ा पाप कर दिया। कहते हैं विवाह केवल दो लोगों का ही नहीं बल्कि दो परिवारों और दो संस्कृतियों का मिलन होता है। कुछ अजीज रिश्ते टूटते हैं तो कुछ अनमोल रिश्ते जुड़ते भी हैं। ससुराल में जेठ को बड़े भाई का स्थान तथा देवर को छोटे भाई का स्थान प्राप्त है। सास ससुर माता पिता का स्थान के लेते हैं। ननद या देवरानी जेठानी बड़ी बहन और छोटी बहन के रूप में होती हैं। दिया पाँच भाई बहनों के साथ खेल कर बड़ी हुई थी, इसीलिए उसे हमेशा से ही भरा पूरा परिवार पसंद था। जब दिया की शादी तय हुई तो उसे पता चला कि उसके पति तीन भाई, एक बड़े एक छोटे और दिया के पति मझले थे। मन में एक ही बात का अफसोस था कि काश एक ननद भी होती, फिर भी वो देवर जेठ तो हैं। ये सोचकर खुश हो जाती थी। शादी के दिन एक रस्म होती है चुनरी डालने की। इस रस्म में जेठ अपने भाई की बहू को चुनरी उड़ाते हैं और उसके बाद से वो दोनों एक दूसरे को छू नहीं सकते। दिया जब ससुराल आई तो उसने सबके पैर छुए। जब वह अपने जेठ के पैर छूने उनकी ओर बढ़ी तो पीछे से एक आवाज़ आई। दिया ने घूंघट उठाकर पीछे मुड़कर देखा तो ये उसकी चाची सास थी। अरे ये क्या करने जा रही थी तुम? अभी तो जेठ को अपने छू लेती, अनर्थ हो जाता ये तो। मैं तो भैया के पैर छू रही थी। हाँ तो छू लो, लेकिन दूर से ज़मीन को। ये जेठ हैं तुम्हारे, तुमको इन्हें छूना नहीं चाहिए। भैया ने चाची को समझाना चाहा पर चाची ने एक ना सुनी। दिया तो जेठ को छू नहीं सकते। ये बात बड़ी अटपटी सी लगती थी। वह उनके लिए चाय खाना पानी सब दूर से ही रख देती थी, पर उसको ये छुआछूत का भेदभाव अच्छा न लगता। वह सोचती कि ये मेरे बड़े भाई की तरह हैं तो इन्हें छूने में हर्ज ही क्या है। जेठ भी उसे छोटी बहन की तरह ही मानते थे और इस दकियानूसी विचारधारा से वो भी सहमत ना थे। लेकिन घर में बुआ सास, चाची सास, इन सबसे उलझने की हिम्मत उनमें भी ना थी। देखते देखते दिया के विवाह को दो साल बीत गए। एक बार उसके जेठ का मोटरसाइकिल से एक्सीडेंट होने के कारण घुटने में काफ़ी चोट लग गई। साथ ही गाँव में एक शादी थी जिसमें सबको जाना पड़ता था, पर जेठ जी और दिया नहीं जा सकते थे क्योंकि जेठ जी को चोट लगी थी। उसे डॉक्टर ने सफ़र करने से मना किया था। तय हुआ कि दिया और उसके जेठ घर रहेंगे और परिवार के बाकी सदस्य शादी में चले गए। अगले दिन सुबह जब दिया भैया के लिए चाय लेकर उनके कमरे में गई तो देखा कि वो बाथरूम जाने के लिए उठ नहीं पा रहे थे। कोशिश करते पर चोट की वजह से उठ ना पाते। दिया से ये सब देखा ना जा रहा था। उसको लग रहा था कि ये कैसी असमर्थता है कि मैं यहाँ होकर भी इनकी कोई मदद नहीं कर पा रही हूँ। एक पल को जी चाहता कि वो अपने जेठ को सहारा देकर उठने में मदद करे, लेकिन दूसरे ही पल उसे बुआ सास और चाची सास का क्रोध से भरा चेहरा याद आ जाता। इस बीच जेठ जी बार बार कोशिश करने पर भी उठ नहीं पा रहे थे। तब दिया से देखा ना गया और उसने अपना हाथ जेठ जी की ओर बढ़ा दिया। जेठ जी दिया के हाथ का सहारा पाकर उठ खड़े हुए। फ्रेश होकर दोनों ने एक साथ चाय पी और ढेर सारी बातें की। गांव से आने के बाद जब यह बात सबको पता चली तो खूब हंगामा हुआ। सबने मुंह फुलाए, जेठ को छू लिया, इतना बड़ा पाप कर दिया, अब जरूर कुछ अनिष्ट होकर रहेगा। फिर दिया हिम्मत करके सबके सामने आई और बोली, देखिए मैं इन्हें भैया बोलती हूँ, वो भी पूरे मन से, तो इस रूढ़िवादिता के चक्कर में क्या मैं इन्हें ऐसे ही परेशान होने के लिए छोड़ देती क्या? मैं नहीं मानती ये सब बेकार की बातें। ये मेरे भाई जैसे हैं और मैं इन्हें दिल से बड़ा भाई मानती हूँ। मैं दिल के रिश्ते मानती हूँ। समाज के पाखंड के कारण मैं इन्हें छोड़ नहीं सकती हूँ। तब से लेकर आज तक दिया अपने जेठ के पैर छूकर आशीर्वाद लेती है, उन्हें चाय भी देती है, उनसे खूब बातें भी करती है। जेठ जी भी दिया को अपनी छोटी बहन की तरह ही प्यार करते हैं और हाँ, कोई अनिष्ट भी नहीं हुआ, बल्कि आपसी बातचीत से रिश्ते और भी गहरे हो गए। दोस्तों, कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर भी करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।